दोस्तो रेल विकास निगम लिमिटेट यानि RVNL की बात कर तो स्टॉक के अंदराज बहुत ही जबर्दस तेजी बनी हुई है अब इसके पीछे जो सबसे बड़ी वज़े है कि नई जो सरकार का गठन हुआ है यानि मोधी 3.0 गवर्मेंट उसमें देख सकते हो कि बदलाव नहीं हुआ है यानि रेलवे मंत्राले अभी भी अस्वीनी वैशनों को ही दिया गया है यानि जो सरकार की नीतिया है वो आगे भी जारी रहने वाली है और इसकी अलड़ी अनौसमेंट भी हो चुकिया इस बार बज़ेट में फिर से रेलवे इंफ्रा प्रोजेक के लिए कुछ बड़ी हो सकती है अब आरवी अनिल तो रेलवे सेक्टर के लिए तो काम करती है साथ में पावर सेक्टर के लिए भी काम करती है और पावर सेक्टर के लिए भी सरकार है इस समय जो अपनी योजना है उसको आगे भी लागू करने वाले है और इसके लिए अलग से दो मिनिश्रिस ब बनी हुए है और सीधा फाइदा होता है कोई भी रेलवे की कंपणियों को पेनिफिट में लेगा उसका सीधा फाइदा आई यारपसी को होगा क्योंकि रेलवे की फाइनेंस प्रोवाइड करने वाली यह कंपनी है और कुछ बड़ी जो अपडेट निकल के आ रही है बहुत स पसंद आए तो लाइक से जरू किजिए चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं हूँ आपका दोस्त ऐस भी दवे और मारे अपने चैनल ऑनलाइन कमाई में आपका बहुत स्वागत है तो सबसे पहले आई यारपसी की बात कर ले तो यहाँ पे आई यारपसी ने लो भी बना इसका मतलब है कि कुछ समय के श्टॉक आपको जरूर थोड़ा सा रेड़ में ट्रेड करता हो दिखा लेकिन निचले लेवल से जो खरीदारी है यह वो काफी सांदार है श्टॉक ना जबरदस दॉल लगे इस समय भी 178 के आसपर टेड करा है 3.46 परसें की 31.95 का है और all time low range इसके 19.30 की है तो आप देखतों कि 19 रुपे का जो स्टॉक था वो 180 के आसपास है तो बहुत बड़ा यह मल्टी बेगर साबित हुआ है और आने वाले से इससे भी सांदार प्रदसन यह कर सकता है पिछले एक साल में इसने 426 परतिसत का बंपर रिटें दि है जिसने आप देखे तो एक लाग का इन्वेस्मेंट किया होगा इस स्टॉक के अंदर उसका जो इन्वेस्मेंट है वो 5.26 लेक तक पहुंच गया है अब आप देखी सकते हो इतना सांदार रिटें कहां पर मिलता है बैंक 10 साल में आपके पैसे डबल करते हैं यहां पर ए की 387 के आसपास यह इंट्राडे में 384 का इसने लो बनाए लेकिन जो हाई है वो 417 का है जबर्दस दोड लगा है श्टॉक ने और इस समय 413 के आसपास श्टॉक ट्रेड कर रहा है 6.74% की सांदार तेजी बनी हो है यानि RVNL का स्टॉक दोड रहा है और railway के सभी स्टॉक कम सकता है कि आज ही इंट्राडे में यह नई हाई बना दे इस हिजाब से इसमें तेजी का वातान बना हुआ है 52 वीक का लो देखे तो 117 के आसपास है और उस हिजाब से देखे तो इसने बहुत ही जबर्दस रेटन दिया लोगों को ओल टाइम लो रहें जिस तो इसकी 10 रु उठाएगे थी और देख सकते हो कि कल मातर वन कोट का ही वालिम होता 33 लक्ट डिलोरी बेस काम हुआ लेकिन आज सुबह सुबह ही 10 बजे के पहले 4 कोट का जबर्दस वालिम हो चुका है नहीं वालिम जबर्दस बढ़ा इसका मतलब है कि बड़े फंडाउस काफी सांदर ख इसे डवली इंफ्रा या फिर एचेल इनी स्टॉक में उन्होंने खरिदारी की सला दिया है उनका कहना है कि इस बार जो बजट का फोकस रहेगा वो इंफ्रा प्रोजेक्ट के उपर रहेगा उसमें आर्वी नेल को बहुत सारा बेनिफिट हो सकता है तो यहां पे मैता एक् इंफ्राशक्चर, डिफेंस, एग्रिकल्चर, रिनेवल एंडर्जी इन सेक्टर के उपर ही रहेगा जो पहले से उन्होंने अपना गोल सेट कर दिया उसी को आगे बढ़ाने वाले और सरकार की जो मनसा है इस सेक्टर में एक आमूल परिवर्तन लाने की है तो ऐसे मैं दे और ऐसे मैं इन स्टॉक के अंदर काफी अच्छी तेजी की समावरा बनेगी तो रियांग अरोडा ने यहां पर देखा कि टेक्निकली चार्ट पैटर्न इस समय काफी जाला सांधार दिख रहें 345 का ब्रेक आउट दिया है और अब यहां पर एक अच्छी तेजी की समावर में निवेश करना चीए आपको पता ही होगा कि बीजनस इसका बहुत ही सांधार एक कंपनी बहुत सारे पावर प्रोजेक्ट भी करती है और मेट्रो के सारे प्रोजेक्ट के पास ही समय और जो बड़ी गुड़ी निकल क्या रही है पटना के अंदर चार नए सिटीज के अ तो यहां पे देखो कि अर्बन डेवलोप्मेंट हाउसिंग डिपार्टमेंट की तरफ से जो प्रपोजल ता उसको मंजूर कर लिया है स्टेट कैबिनेट ने अब आप देखो कि चार नए सिटी जिसमें आप देखो कि मुझभवरपूर गया दर्भंगा और भागलपूर में अब यहां पे मेट्रो सुरू होने वाली है वहां पे मेट्रो प्रोजेक्ट की संभावना बागे देखी जाएगी इससे पहले देखो कि 17 फरवी 2019 में पीम नर्णा मोदी ने पत्ना रेल मेट्रो प्रोजेक्ट को सुरू कर दिया था और यह अभी अंडर कंस्ट्रक्श है ऐसे में बहुत बड़ी गोल्डन अप्रोजेक्ट को भी इसके अलावा देखे तो सरकार की तरफ से नेशनल मास्टर प्लान की तहीं से पी एम गति सकती योजना के तैद करीब 6,046 क्रोट के हाईवेज और मेर रेलवेज के प्रोजेक्ट को भी एनाउंस्मेंट की गई 83.117 किलो मेटर का यह प्रोजेक्ट होगा तो यह दोनों कम्तियों को बहुत सारा बेनिफिल होने वाला है इसके अलावा अगर जो सबसे बड़ा फाईदा होने वाला है कि जितनी railway पुरानी है वो धिरे दरे बन होने वाले है उसकी जगह पे वंदे भारत सिलिपर, वंदे मैट्रो और वंदे भारत जगल लेगी इसके अलावा अमरीद भारत ट्रेन और नमो भारत ट्रेन ये सारी की सारी जितनी पुरानी ट्रेन है चाहे हो राजदानी हो उनकी जगर लेने वाले है ऐसे में आप समझी सकते हो कि कितना खर्च होने वाला इसके अलावा देश के जितने बड़े-बड़े railway station है वो सारे के सारे ऐरपोर्ट की तर्ज पर बनाय जारे बहुत सारा वापर खर्च होने वाला है ऐसे में लॉंग टर्म इंवेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि इन दोरों रेल वेकेशेरों में दाव लगाए भले ही शॉट टर्म में आप देखे थोड़ा सा दबाओ देखने को मिलेगा लेकिन लॉंग टर्म में ये स्टॉक फिर से वैसा ही रिटन देने को तैयार है जो अभी तक दोर दे चुके और उतना रिटन दे चुके क्योंकि इनके अंदर जितनी समावन देखे रहे हैं उसके हिसाब से ये प्राइज तो कुछ भी नहीं है क्योंकि ये सेक्टर ये ऐसे है जिसमें बहुत क्रोडो खर्च होने वाला क्रोडो रूपे खर्च होने वाले ऐसे मैं लॉंग टर्म का नजी रहा लेकिन नीवेस आपको करना चीए आयार अपसी और आरवी अनल में थाले क्योंकि प्राइज की भी प्राइज वीत लॉपे अनल में देच खर्ण का नजी और आपकेशन आपकेशने दाच, जालेज कीए खर्णा अनल में